नमस्कार, मैं हूं अवंतिका श्रीवास्तव और जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है, तो इसी कड़ी में आज हमारे साथ है डॉक्टर दिलीप सिंह राठौर, जो कि बंसल हॉस्पिटल में कार्डियोथोरेसिक एंड वेस्कुलर सर्जन है। डॉक्टर दिलीप, बहुत बहुत स्वागत है आपका Bansal News पर।
धन्यवाद, नमस्कार।
चलिए, तो आज हम बात करने वाले हैं बिना हड्डी काटे हार्ट सर्जरी यानी कि दूरबीन से हार्ट सर्जरी के बारे में। अगर आप इस बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो कार्यक्रम के दौरान हमारे नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, जिनके जरिए आप कॉल कर सकते हैं और सीधे अपना सवाल पूछ सकते हैं डॉक्टर दिलीप सिंह से। आ, सर, हम चर्चा की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि कैसे हार्ट की सर्जरी की जाती है और कब इसकी नौबत पड़ती है।
देखिए, हृदय की जो गंभीर बीमारियां होती हैं उनका इलाज दो प्रकार के डॉक्टर करते हैं। एक सर्जन होते हैं, दूसरे कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं। कार्डियोलॉजिस्ट जो है वो दवाइयों द्वारा इलाज करते हैं और स्टंट या छल्ले द्वारा इलाज करते हैं, और जो हार्ट के सर्जन होते हैं वो ऑपरेशन के द्वारा इलाज करते हैं। हार्ट की जो प्रमुख बीमारियां हैं जिनका ऑपरेशन द्वारा इलाज होता है उसमें होती हैं जो हार्ट की नसों की बीमारियां। हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करने के लिए, जो हार्ट की मांसपेशियों को ब्लड सप्लाई करने के लिए जो धमनियाँ होती हैं, जो हार्ट में नसें होती हैं, वो वक्त के साथ धीरे धीरे कोलेस्ट्रॉल और कैल्शियम की वजह से ब्लॉक होने लग जाती हैं। तो जब वो ब्लॉक हार्ट की तीनों नसों में हो जाए या हार्ट की जो लेफ़्ट साइड की प्रमुख नस होती है उसमें वो ब्लॉकेज आ जाए, तब हार्ट की बाईपास सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें हम उस ब्लॉकेज के आगे एक दूसरी नस को जोड़ देते हैं और उस धमनी में ब्लड का जो प्रवाह है वो पुनः शुरू हो जाता है। ये बाईपास सर्जरी हार्ट की सबसे प्रमुख सर्जरी होती है। इसके अलावा जो हार्ट में दूसरी बीमारियां होती हैं जिनका इलाज ऑपरेशन के द्वारा होता है, वो होते हैं हार्ट के वेल्व में ख़राबी। हार्ट में तीन या चार प्रकार के वेल्व होते हैं। वक्त के साथ साथ कुछ लोगों में बीमारी की वजह से यंग एज में और कुछ लोगों में ओल्ड एज में कैल्शियम डिपोजिशन की वजह से ये जो वेल्व हैं ये सिकुड़ने लग जाते हैं या लीक करने लग जाते हैं। जब ये वेल्व सिकुड़ने लग जाते हैं या लीक करने लग जाते हैं तो पेशेंट का हार्ट का जो फंक्शन है, जो उसकी नियमित प्रक्रिया है, नियमित क्रिया है, वो अवरुद्ध हो जाती है और ब्लड जो है शरीर में जाना कम हो जाता है अथवा बंद हो जाता है और वो ब्लड पीछे फेफड़ों में जाके इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। इससे पेशेंट वीक होते जाते हैं, उनकी सांस फूलने लग जाती है, आंखों में अंधेरा छाता है या चक्कर आते हैं। तो ऐसे पेशेंट्स को हार्ट के वेल्व का रिप्लेसमेंट या रिपेयर कराना होता है। तो बाईपास सर्जरी और हार्ट हार्ट की वेल्व सर्जरी, ये दोनों सर्जरी लगभग 80 से 90 प्रतिशत टोटल सर्जरी होती हैं हार्ट की। इनके अलावा जो हार्ट की पैदाइशी बीमारियां होती हैं जिसमें हार्ट के अंदर छेद होता है, उनकी सर्जरी की जाती है।
साथ ही आपसे जानना चाहूंगी, जो आज हमारा विषय है हड्डी काटकर हार्ट की सर्जरी, हड्डी काटकर अगर हार्ट की सर्जरी की जाती है तो किस तरह के नुकसान झेलने पड़ सकते हैं?
देखिए, जो हृदय रोग शल्य चिकित्सा है यह लगभग 100 से 150 वर्ष पुरानी हो चुकी है। तो पिछले 100 वर्षों में हार्ट को अप्रोच करने का जो तरीका है वो है हार्ट के साथ जो हमारी छाती की हड्डी होती है वो हम उस हड्डी को काटते हैं, बीच में से ओपन करते हैं और उसके बाद हम हार्ट को टच कर पाते हैं, उसको अप्रोच कर पाते हैं। हार्ट जो है वो हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है, बहुत ही नाजुक अंग है। जिस प्रकार से मस्तिष्क हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, उसी प्रकार से हार्ट भी हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है। जिस प्रकार से मस्तिष्क के चारों तरफ एक हड्डी का कवर होता है, उसी प्रकार से जो हार्ट है हमारा उसके चारों तरफ सामने काफ़ी एक मोटी हड्डी होती है, साइड में ये पसलियाँ होती हैं, पीछे रीढ़ की हड्डी होती है। तो हार्ट जो है चारों तरफ से कवर होता है इन हड्डियों के द्वारा। तो पिछले सौ वर्षों में जो हार्ट को अप्रोच करने के लिए, हार्ट को अगर हमें ऑपरेट करना है, बाईपास करना है या वेल्व सर्जरी करनी है या कोई पैदाइशी डिफेक्ट है हार्ट में उसको रिपेयर करना है, तो उसके लिए हमें हार्ट को टच करना पड़ेगा, हार्ट तक पहुंचना पड़ेगा। अब हार्ट तक पहुंचने के लिए हमारे पास दो या दो अप्रोच होती हैं। एक जो बड़ी कॉमन अप्रोच है जो पिछले सौ डेढ़ सौ वर्षों से चली आ रही है, वो अप्रोच है कि छाती की हड्डी को काटना। ये हड्डी जो बीच में होती है इसको स्टर्नम कहते हैं या ब्रेस्ट बोन कहते हैं। हम इस हड्डी को बीच में से कट करते हैं और कट करने के बाद हार्ट एकदम सामने हमारे होता है, फिर हम उसके ऊपर सर्जरी करते हैं।
हम्म।
जो दूसरी विधि है जो अभी पिछले रिसेंटली 10, 5, 15 सालों में डेवलप हुई है, वो विधि होती है छोटे चीरे द्वारा अथवा दूरबीन विधि द्वारा। दूरबीन विधि में क्या है कि जो पसलियाँ होती हैं, हमारे दो पसलियों के बीच में करीब दो या तीन सेंटीमीटर का गैप होता है। तो दूसरी विधि है कि हम साइड से चीरा लगाते हैं, चार सेंटीमीटर या पाँच सेंटीमीटर का चीरा होता है, उससे हम दोनों पसलियों में थोड़ा सा गैप करते हैं और उस विधि के द्वारा फिर हम अंदर जाते हैं। जैसे गॉल ब्लैडर की सर्जरी होती है, पित्त की थैली की सर्जरी होती है, वो लेप्रोस्कोपी द्वारा होती है। उसी प्रकार से जो हार्ट की सर्जरी है वो स्मॉल इंसीजन से होती है, बहुत ही छोटे चीरे से होती है या दूरबीन विधि द्वारा होती है। दोनों पसलियों के बीच में से जाते हैं, उसमें किसी प्रकार की हड्डी को नहीं काटना होता। अब जो दोनों में फ़र्क है वो ये है कि हड्डी कहीं की भी हो शरीर में, चाहे वो पैर की हड्डी हो, छाती की हड्डी हो या हाथ की हड्डी हो, जब एक बार वो टूटती है या कटती है, चाहे एक्सीडेंट से टूटे या उसको सर्जन काटे, तो जब भी हड्डी एक कटती है उसको जुड़ने में दो से तीन महीने का वक्त लगता है और जुड़ने के बाद भी वो अपनी नेचुरल कंडीशन में वापस आने में काफ़ी टाइम लगता है। तो जब हार्ट की सर्जरी हड्डी काट के की जाती है तो पहले दो से तीन महीने पेशेंट की जो लाइफ है वो बेड पर रहती है या घर के अंदर रहती है।
हम्म।
पेशेंट अपनी नॉर्मल लाइफ में, नॉर्मल जॉब में, ऑफिस में, किसी भी अपने वर्क में नॉर्मल वापस नहीं जा पाते दो से तीन महीने के अंदर।
जी।
दूसरा, जब हड्डी काटी जाती है तो बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस पेशेंट की लाइफ में आ जाते हैं। जैसे पेशेंट अगर बिस्तर पर लेटा है तो वो करवट करके नहीं ले, लेट सकता। जैसे जब पैर की हड्डी टूटती है तो हम पेशेंट को कहते हैं आपको चलना नहीं है अभी दो महीने, आपको चलना है तो वॉकर के साथ चलना है।
हम्म।
उसी प्रकार से जब छाती की हड्डी कट जाती है तो हम पेशेंट से कहते हैं आपको करवट नहीं लेना है, क्योंकि अगर करवट लेंगे तो हड्डी जो जुड़ी है वो खुल सकती है। दूसरा हम कहते हैं कि आपको आगे नहीं झुकना है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ना है, टू व्हीलर नहीं चलाना है, फोर व्हीलर नहीं चलाना है, झटका नहीं लगना है। तो बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस पेशेंट की लाइफ में आते हैं पहले दो से तीन महीने में जब छाती की हड्डी काटी जाती है। दूसरा, जब भी हड्डी कहीं की भी अगर टूटती है या कटती है तो उसमें दर्द होता है, जुड़ने के बाद भी उसमें दर्द होता रहता है। जब भी सर्दियों का मौसम आता है पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि पहले पैर की हड्डी टूटी थी, अभी भी उसमें दर्द हो रहा है। तो ये छाती की हड्डी पर भी उतना ही लागू होता है जितनी कहीं और की हड्डी पे। तो ये प्रमुख जो समस्या हैं वो छाती से, जो छाती की हड्डी काटने से होती हैं। दूसरा, जब छाती की हड्डी काटी जाती है तो पेशेंट को पेन बहुत ज़्यादा होता है, उससे पेशेंट्स की जो ब्रीदिंग एफर्ट्स हैं वो कम रहते हैं। जो छाती की हड्डी का होता है वो चीरा काफ़ी बड़ा होता है, करीब 15 या 16 सेंटीमीटर का चीरा होता है।
हम्म।
उसको हील करने में टाइम लगता है, उसमें एंटीबायोटिक ज़्यादा देनी पड़ती हैं, उसमें इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, उसमें दर्द की दवाइयाँ ज़्यादा रहती हैं, पेशेंट का हॉस्पिटल स्टे काफ़ी ज़्यादा होता है, पेशेंट का आईसीयू स्टे भी ज़्यादा होता है, पेशेंट को बिस्तर से उठ के चलने में काफ़ी वक्त लगता है। तो ये दिक्कतें हैं जो जो हड्डी को काट के जब ऑपरेशन किया जाता है तो ये दिक्कतें सामने आती हैं। जो दूसरा भी मैंने तरीका बताया जिसमें हम साइड से ऑपरेशन करते हैं दूरबीन विधि द्वारा, तो दूरबीन विधि में सबसे इम्पॉर्टेंट है उसमें किसी भी हड्डी को नहीं काटा जाता।
हम्म।
जैसे हर्निया की सर्जरी होती है, गॉल ब्लैडर की सर्जरी होती है या किसी भी अन्य सामान्य बीमारी की सर्जरी होती है, तो उसमें जैसे हम स्किन को काटते हैं, उसके बाद मांस आता है, मांस को काटते हैं और हम हमें जो ऑपरेशन करना होता है वो हम कर देते हैं। इसी प्रकार से ये हार्ट की जो नई टेक्निक है इसमें हम दो पसलियों के बीच में से एंटर करते हैं और नई विधि द्वारा, नए नए इंस्ट्रूमेंट्स के द्वारा, नई नई स्किल्स के द्वारा हम हार्ट तक जाते हैं और उससे हम हार्ट की सर्जरी करते हैं। जब इसमें कोई हड्डी नहीं कटती तो जैसा कि मैंने बताया पेशेंट को दर्द नहीं होता, पेशेंट को वेंटिलेटर पर नहीं रखना पड़ता, तीन से चार दिन जो नॉर्मल आईसीयू स्टे होता है वो नहीं रहता, पेशेंट जल्दी मोबिलाइज हो जाता है। इसलिए जो ये मिनिमल इन्वेजिव सर्जरी है, दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी है, इसको सेवन डे सर्जरी कहा जाता है। अर्थात कि आपने छुट्टी सेवन डेज़ के लिए हार्ट सर्जरी कराई और सेवन डेज़ के बाद आप अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस आ सकते हैं। हॉस्पिटल स्टे कम हो जाता है, आईसीयू स्टे कम हो जाता है, 24 आवर आईसीयू में रहने के बाद पेशेंट नॉर्मल वार्ड में शिफ्ट हो जाते हैं। एंटीबायोटिक्स का यूज़ कम होता है, दर्द काफ़ी कम होता है, पेन किलर्स की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। और जो भी रेस्ट्रिक्शंस मैंने अभी छाती की हड्डी काटने के बाद बताए थे कि पेशेंट करवट नहीं ले सकता, वॉक नहीं कर सकता, अपने झटके से उठ नहीं सकता, सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता, झुक नहीं, कोई भारी सामान नहीं उठा सकता, तो वो सारी चीज़ें अलाउ होती हैं जब हम दूरबीन विधि द्वारा सर्जरी करते हैं। तो जो लाइफ में रेस्ट्रिक्शंस आते हैं ऑपरेशन के बाद, जो कि सामान्यतः पेशेंट को सबसे बड़ा डर होता है, एक साइकोलॉजिकल डर होता है कि अगर हार्ट का ऑपरेशन कराएंगे तो छाती खोल दी जाएगी, उसके बाद लाइफ एकदम कांच जैसी हो जाती है। मेरे पेशेंट्स ने कई बार बोला कि छाती की हड्डी खोल दी तो उसके बाद लाइफ कांच की तरह हो गई और फिर बहुत ही वीकनेस हो जाती है।
हम्म।
तो ये जो एक साइकोलॉजिकल ट्रॉमा पेशेंट को मिलता है, वो हम साइकोलॉजिकल ट्रॉमा इस दूरबीन विधि द्वारा ख़त्म करते हैं।
छोटे चीरे का आपने जिक्र किया और जितना हमने सुना है मुझे लगता है कि छोटा चीरा काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है इस तरह से ऑपरेशन।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
कौन कौन सी ऐसी सर्जरी होती हैं और छोटे चीरे के आगे क्या कुछ फ़ायदे हो सकते हैं, और अगर आपने कॉम्प्लिकेशंस की बात की तो क्या इस केस में कोई कॉम्प्लिकेशन आके नहीं मिलता है?
देखिए, छोटे चीरे में वो सारी सर्जरीज हो सकती हैं जो हम हड्डी काट के करते हैं, जिस पर जैसे बाईपास सर्जरी, बाईपास सर्जरी करीब जो टोटल अगर सौ हार्ट की सर्जरी होती है तो बाईपास सर्जरी उसमें से साठ या सत्तर परसेंट पेशेंट्स की होती है, तो उसमें भी हम छोटे चीरे द्वारा ऑपरेशन कर सकते हैं। इसके अलावा जो वेल्व सर्जरीज होती हैं, जो हार्ट के तीन या चार वेल्व होते हैं, वो चारों वेल्व रिपेयर किए जा सकते हैं, रिप्लेस किए जा सकते हैं छोटे चीरे के द्वारा। और जो पैदाइशी डिफेक्ट्स होते हैं, हार्ट में जो छेद होते हैं, तो जब एक बच्चे की उम्र एक लिमिटेड एक छः साल के ऊपर जब निकल जाती है, तब भी हम छः साल के बाद छोटे चीरे से बच्चे का भी ऑपरेशन कर सकते हैं।
तो सर हम ये माने कि छोटे चीरे से अगर ऑपरेशन कराते हैं तो ये पूरी तौर पर सुरक्षित होगा?
जी बिल्कुल। देखिए
और आगे जाकर कितना खर्च उसके लिए उठाना पड़ सकता है?
देखिए छोटे चीरे से ऑपरेशन पूर्णतः सुरक्षित है। जो बहुत ही जो सिक पेशेंट्स होते हैं या जो बहुत गंभीर रोगी होते हैं, सिर्फ उनके लिए आज के टाइम पर छाती खोल के ऑपरेशन किया जाता है, या जिनका हार्ट का फंक्शन बहुत कम होता है उनके लिए हम छाती खोल के ऑपरेशन करते हैं, या जिनको कोई अटैक आया हो, तुरंत अटैक आया हो, उनके लिए हम छाती खोल के ऑपरेशन करते हैं, या पेशेंट बहुत ज़्यादा ओबीज़ है, हंड्रेड के जी का है, वन ट्वेंटी के जी का है, तब हम छाती खोल कर ऑपरेशन करते हैं। अगर ऐसी समस्या नहीं है तो, और कोई अगर इमरजेंसी है तो हम छाती खोल के ऑपरेशन करते हैं, क्योंकि जो दूरबीन विधि द्वारा है इसमें एक्सपोज़र कम होता है और हमें टाइम ज़्यादा लगता है नॉर्मल विधि के द्वारा, नॉर्मल विधि के कंपैरिजन में।
हम्म।
तो अगर कोई इमरजेंसी है तो निश्चित तौर पे हमें छाती खोलकर ही ऑपरेशन करना होगा। दूसरा, जहाँ तक खर्चे का सवाल है, तो जब दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन करते हैं तो जैसा मैंने बताया कि आईसीयू स्टे कम रहता है, हॉस्पिटल स्टे कम रहता है, एंटीबायोटिक्स की रिक्वायरमेंट कम रहती है, दर्द की दवाइयों की रिक्वायरमेंट कम रहती है। तो जो दूरबीन विधि द्वारा हार्ट की सर्जरी है, इसमें जो छाती से ऑपरेशन है उसके कंपैरिजन में खर्चा कम होता है।
साथ ही आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि, कि इस तरह की जो सर्जरी होती है इसमें एज इफ़ेक्ट किस तरह से रोल प्ले करती है? क्या आप ये भी देखते हैं कि पेशेंट अगर एक मासूम है तो उसके लिए थोड़ा अलग ऑपरेशन की सर्जरी का टेक्निक होगी, या अगर वो ज़्यादा एजड है तो क्या कुछ होता है इसमें?
This is a very good question. See, उम्र के साथ साथ हमारे शरीर की हड्डियां कमज़ोर होती हैं। उम्र के साथ साथ शरीर में कैल्शियम कम होता है, स्पेशली जो महिलाएं हैं उनके शरीर में कैल्शियम कम होता है, उनकी हड्डियों में कैल्शियम कम होने लगता है। और हार्ट की जो सर्जरी हैं, जो प्रमुखता वेल्व सर्जरीज़ और बाईपास सर्जरीज़ होती हैं, यह प्रमुखता 60 साल के बाद ही होती हैं। बाईपास सर्जरी के 99% पेशेंट्स की जो उम्र है वो 60 से 70 वर्ष के बीच में होती है। तो ऐसे इस एज ग्रुप में जब हम हड्डी काट के ऑपरेशन करते हैं तो हड्डी की हीलिंग में टाइम ज़्यादा लगता है और कई बार वो हील नहीं करती। बाईपास सर्जरी के जो 90% पेशेंट्स होते हैं उन सबको डायबिटीज़ भी होती है। तो diabetes itself a major factor for wound infection. तो अगर किसी को डायबिटीज़ है, एज ज़्यादा है, तो डेफिनेटली उनको छोटे चीरे द्वारा अथवा दूरबीन विधि द्वारा ही ऑपरेशन कराना चाहिए। दूसरा, जो अगर कोई लंग का पेशेंट है, जिनको कोई फेफड़ों में पुरानी समस्या है, अस्थमा के मरीज़ हैं या क्रॉनिक स्मोकर हैं, उससे लंग ख़राब हुए हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में भी छाती काट के ऑपरेशन करना सुरक्षित नहीं होता। जो महिलाएं हैं, महिलाओं में देखा गया है कि वुंड की हीलिंग, जो ये घाव होता है जब हम पूरा छाती काट के ऑपरेशन करते हैं तो उसमें हीलिंग में दिक्कत आती ही आती है, बिकॉज महिलाओं की जो बोन है वो पुरुषों की बोन के कंपैरिजन में वीक होती हैं, तो उनकी हीलिंग में ज़्यादा टाइम लगता है। तो महिलाओं में तो और कॉस्मेटिक इश्यूज़ भी होते हैं, क्योंकि पंद्रह या सोलह सेंटीमीटर का इतना बड़ा चीरा अगर छाती पे लगता है तो वो पूरी लाइफ के लिए एक, एक साइकोलॉजिकल ट्रॉमा हो जाता है किसी भी महिला के लिए।
बिल्कुल,
या अगर किसी 25 वर्ष की महिला है, उसकी शादी होने वाली है, उसके हार्ट में एक छेद है या उसका कोई वेल्व ख़राब है, अगर उसने मिडलाइन से ऑपरेशन करा लिया then it is very difficult to for this society to accept him her.
जी। बिल्कुल। आ, सर आगे बढ़ेंगे, आगर से कॉलर हमारे साथ मंजूर खां जी जुड़ रहे हैं। मंजूर जी अपना सवाल पूछे डॉक्टर से।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार, बताएं।
सर मेरे आपने उज्जैन वाला डॉक्टर विजय का चल गया इलाज, दवाई चल रही तीन चार चार हजार रुपये महीने की, तो पेट संबंधी में हार्ट संबंधी भी है, और वो इसको करते हैं तीन महीने में तो कहना तैंतीस परसेंट था, अब सैंतीस परसेंट है, धड़कता भी लेता बता सैंतीस परसेंट। तो इसमें क्या ये दूरबीन विधि ऑपरेशन होता है क्या सर?
आप एक बार दोबारा से बताएंगे, आपकी आवाज़ बहुत अच्छे से नहीं आ पा रही है।
अच्छा, ये मेरे
आपकी आप
मंजूर जी अपना सवाल रिपीट कर दीजिए एक बार।
हाँ। सैंतीस परसेंट हार्ट है काम कर रहा है मेरा।
जी।
पहले पैंतीस था, फिर दो तीन महीने फिर डॉक्टर ने वो इसको करा था तो वो सैंतीस परसेंट बताया कि पहले से अच्छी हालत है अभी।
जी। जी।
वो चार हजार रुपये महीने की दवाई चल रही है मेरी सर।
अच्छा, तो हार्ट फंक्शन कम क्यों हुआ है? आपके वेल्व में खराबी है या कोई नसों में ब्लॉकेज है? उसका कारण क्या बताया गया आपको?
ये हार्ट की बताया है, हार्ट की।
नहीं, हार्ट का जो फंक्शन आप बता रहे हैं पैंतीस परसेंट रह गया है, वो कम हो गया है, बट मैं जानना चाहता हूँ उसका कारण क्या है। आपको बताया होगा आपके डॉक्टर साहब ने कि आपका वेल्व ख़राब है या आपकी हार्ट की नसों में ब्लॉकेज है, इस वजह से आपका हार्ट फंक्शन कम हुआ है।
नहीं नहीं बताया तो बोले ठीक है चलने दो, दवाई भी चलने, पेट संबंधी भी है वो शिकायत, जलन वगैरह होती है तो कम हो गई, मैं आई नई दवाई ले रहा हूँ उससे।
आपको आपको अपने इको की रिपोर्ट के साथ हमसे संपर्क करना पड़ेगा सर।
जी अच्छा।
चलिए, आशा करते हैं कि मंजूर जी को उनका जवाब मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं सर, बंसल हॉस्पिटल पर मैं हमें चर्चा करना चाहूंगी। मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल कहा जाता है और तमाम सुविधाएं मरीजों को यहाँ पर उपलब्ध होती हैं। किस तरह से बंसल हॉस्पिटल इस तरह की सर्जरी आसानी से कर सकता है और कितने आ, आसानी से आप कह सकते हैं कि एक ही छत के नीचे तमाम सुविधाएं मरीजों को यहाँ मिलेगी?
देखिए, जहाँ तक हार्ट सर्जरी का सवाल है तो जो ये दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन है, इसके सारे इंस्ट्रूमेंट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। जो विभिन्न प्रकार की मशीनें की रिक्वायरमेंट होती है दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन में, वो सारी हमारे पास उपलब्ध हैं। तो जो मिडलाइन सर्जरी होती है जिसमें हम छाती से छाती की बोन को काट के ऑपरेशन करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा नई टेक्नोलॉजी का की रिक्वायरमेंट नहीं होती। बट जो साइड से ऑपरेशन होता है, जो दूरबीन विधि द्वारा ऑपरेशन है, उसमें कई प्रकार की नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है, नई नई मशीनों का यूज़ होता है, नई नए कई सारे सॉफ्टवेयर्स का यूज़ होता है, तो वो सारी चीज़ें हमारे पास उपलब्ध होती हैं। इसी प्रकार से जो हाथों और पैरों की नसें हम लगाते हैं छाती में और हार्ट में ऑपरेशन के लिए, तो उन नसों को निकालने के लिए भी हमारे पास एंडोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जिनको जिनके द्वारा कि हम ये ऑपरेशन करते हैं।
साथ ही आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि जिस तरह से नॉर्मल हार्ट सर्जरी होती है उसमें रिस्ट्रिक्शंस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज़ में कई बार बाधा आती है। क्या छोटे चीरे से जब ऑपरेशन होता है इस तरह की जो गतिविधियां इसका सामना नहीं करना पड़ता?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, जब भी शरीर में कहीं भी हड्डी कटेगी तो उसके जो दूरगामी परिणाम हैं वो हमें देखने पड़ते हैं। तो अगर पैर में पैर की हड्डी टूटेगी तो फिर दो महीने के लिए वॉकिंग रेस्ट्रिक्शन हो जाता है, वॉकर पे चढ़ना होता है, प्लास्टर लगाना होता है। तो इसी प्रकार से जब छाती की हड्डी कट होती है तो उसके भी दूरगामी परिणाम आते हैं, क्योंकि जब जो चेस्ट है वो it is a central of strength, जो हमारी शक्ति है उसका केंद्र माना जाता है कि भाई चेस्ट है। तो जब वो हड्डी काट दी जाती है तो उसके बाद पेशेंट को एक साइकोलॉजिकल, एक मानसिक ट्रॉमा होता है बहुत बड़ा, कि उसकी अपनी जो सेल्फ इस्टीम है, जो आंतरिक शक्ति होती है, वो उसको बहुत कम लगती है, तो उसकी जो रिकवरी है वो काफ़ी कम हो जाती है। दूसरा, जो जब छोटे चीरे द्वारा ऑपरेशन करते हैं तो ये समस्याएं नहीं होती हैं, उनका सेवन टू टेन डेज़ में नॉर्मल रिकवरी हो जाती है वर्क पर, पंद्रह दिनों के अंदर वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाते हैं।
और अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस आ पाते हैं।
साथ ही आपसे ये जी, ये भी आपसे जानना चाहूँगी कि नॉर्मली कहा जाता है कि ब्रेन फंक्शनिंग में कई बार इफेक्ट कर जाती है हार्ट सर्जरी, ये मिथ है या फैक्ट है?
देखिए, ये पूर्णतः मिथ नहीं है और पूर्णतः फैक्ट भी नहीं है, किंतु 98 टू 99 परसेंट हार्ट सर्जरी के पेशेंट्स में ऐसी समस्याएं नहीं होती। लेकिन हमें ये समझना होगा कि कोई भी बीमारी किसी भी शरीर के किसी भी एक अंग में नहीं होती। जब शरीर में कहीं पर भी ब्लॉकेज शुरू होता है, किसी भी नस में ब्लॉकेज शुरू होता है, चाहे वो हार्ट की नसों में ब्लॉकेज हो, पैर की नसों में ब्लॉकेज हो, तो वो सिर्फ एक जगह को अफेक्ट नहीं करता। अगर हमारी दिनचर्या ठीक नहीं है, अगर हमारी कोलेस्ट्रॉल इंटेक बहुत ज़्यादा है, हमारी लाइफस्टाइल में बहुत ज़्यादा हम वॉक नहीं करते, फाइव सिक्स किलोमीटर वॉक नहीं करते, तो धीरे धीरे जो है कोलेस्ट्रॉल बॉडी में डिपॉजिट होने लग जाता है। और वह कोलेस्ट्रॉल सिर्फ हार्ट की नसों में डिपॉजिट हो ऐसा नहीं होता। वह कोलेस्ट्रॉल हार्ट की नसों में भी डिपॉजिट होगा, किडनी की नसों में भी डिपॉजिट होगा, पैर की नसों में भी डिपॉजिट होगा और वो ब्रेन की नसों में भी डिपॉजिट होगा। तो जब अटैक सबसे पहले हार्ट पे आता है, बिकॉज हार्ट सबसे ज़्यादा काम करता है हमारी बॉडी में, हार्ट 24 आवर पंप करता रहता है, तो जब हार्ट की ब्लड सप्लाई कम होती है तो वो सबसे जल, जल्दी प्रेशर में आता है और सबसे जल्दी अटैक जो है वो हार्ट पर आता है। किंतु वो ब्लॉकेज सिर्फ हार्ट में नहीं होता, वो ब्लॉकेज पैर की नसों में भी होता है, किडनी की नसों में भी होता है और ब्रेन की नसों में भी होता है। इसलिए जब भी हम हार्ट की सर्जरी करते हैं तो हमेशा हम जो ब्रेन की ब्लड सप्लाई है उसको मेज़र करते हैं कि कहीं पर ब्रेन की ब्लड सप्लाई में ब्लॉकेज तो नहीं है। तो 98 टू 99 परसेंट पेशेंट्स में ऐसा नहीं होता, किंतु 100 में से एक पेशेंट के साथ इस तरह की समस्याएं आ सकती हैं। जो ये समस्याएं आती हैं ये कई प्रकार की हो सकती हैं।
हम्म।
ये एक छोटे से मेमोरी लॉस से शुरू होके एक पैरालिसिस के अटैक तक जा सकती हैं। सामान्यतः जो समस्याएं आती हैं, आप मानिए कि दो चार हज़ार पेशेंट्स में अगर आप देखेंगे तो चार या पाँच पेशेंट्स ऐसे होंगे जो आपको कहेंगे कि बाईपास सर्जरी के कुछ वक्त बाद, चार महीने बाद, छः महीने बाद उनको अपनी मेमोरी थोड़ा सा पहले से कम लगती है कि उन्होंने कोई चीज़ रखी और दस मिनट बाद वो भूल गए।
हम्म।
ये रिकवर हो जाती है उसके दो चार महीने बाद, लेकिन कुछ पेशेंट्स में ये समस्या होती है कि मेमोरी लॉस हो जाता है, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होता है, वो बाद में रिकवर हो जाता है। बहुत ही कम पेशेंट्स में ऐसा होता है कि बॉडी ब्रेन का ब्रेन पर कोई अटैक आ जाए। जिस प्रकार से हार्ट में ब्लॉकेज हुआ और हार्ट में अटैक आया, इसी प्रकार से ब्रेन में भी अटैक आ सकता है अगर ब्रेन की ब्लड सप्लाई बंद है तो।
जी।
उसमें एक तरफ की बॉडी, हाथ या चेहरा टेढ़ा होना, उस तरह की समस्याएं आती हैं।
साथ ही डॉक्टर, अगर हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स की हम बात करें तो इस बात का जिक्र करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आजकल ये काफ़ी कॉमनली देखने को मिल रहा है कि काफ़ी कम उम्र में, अगर सिद्धार्थ की हम बात करें या साउथ इंडियन एक्टर की हम बात करें, पुनीत राजकुमार, उनको भी हार्ट अटैक आया, काफ़ी कॉमन होता जा रहा है ये सब, क्या वजह मानते हैं आप इसके पीछे?
या या लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर, आज के वक्त में जो बीमारियों का पैटर्न अगर हम देखें, आज के 50 साल पहले या 100 साल पहले जो हमारे समाज में जो प्रमुख बीमारियां थीं वो थी मलेरिया, काला आज़ार, हैज़ा, टाइफॉइड, ट्यूबरक्लोसिस, लेप्रोसी, ये बीमारियां थीं। ये सारी बीमारियां इन्फेक्शन से होती हैं। वक्त के साथ साथ जब मेडिकल साइंस ने ग्रोथ की तो ये सारी जो इन्फेक्शन वाली बीमारियां थीं इनको हमने कंट्रोल कर किया। जैसे अभी कोविड आया तो कोविड के लिए भी हमने वैक्सीन बना ली है, अब now we can cure it.
हम्म।
But एक लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर एक ऐसी चीज़ है, उसको आप ट्रीट नहीं कर सकते इनिशियली। लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर जो है ये क्रॉनिक डिसऑर्डर है, जैसे ओबेसिटी है, हार्ट डिजीज़ है, या जो क्रॉनिक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं, या जो किडनी की समस्याएं होती हैं, जो पेशेंट धीरे धीरे डायलिसिस पे चले जाते हैं, तो ये जो सारी समस्याएं हैं ये लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर हैं। आज हमारी लाइफ स्टाइल उतनी नेचुरल नहीं रह गई है। जो early to rise and early to bed वाला कंसेप्ट था वो अब ख़त्म हो चुका है।
बिल्कुल।
जो हमारी फूड हैबिट्स हैं, जो हमारा फूड होता है वो ऑर्गेनिक फूड नहीं होता, नेचुरल फूड नहीं होता।
हम्म।
जो अब हम उसमें बहुत सारे पेस्टिसाइड्स मिलाते हैं, बहुत सारी उनको जल्दी ग्रो कराने के लिए जो पेस्टिसाइड्स मिलाए जाते हैं, तो वो सारे हमारे साथ, हमारे फूड के साथ हमारी बॉडी में आते हैं। जो डेली वॉक है, जो फाइव टू टेन किलोमीटर्स होनी चाहिए, वो आज की कंडीशन में बहुत सारे लोगों की नहीं हो पाती। बहुत सारे लोगों की लाइफ स्टाइल थोड़ा सेडेंट्री होती है, वो इतना वॉक नहीं कर पाते, लोगों जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, स्पेशली जो हमारी यंग एज ग्रुप है वो हेल्थ को आजकल सेकेंडरी रखते हैं।
हम्म।
स्पेशली जो इंडियन सोसाइटी है उसमें हम मान के चलते हैं कि health is an asset, health तो हमें गॉड से मिली है और ये ऐसी ही रहेगी, बट ऐसा नहीं होता।
बिल्कुल।
अगर हम अपनी लाइफ स्टाइल को ठीक नहीं रखेंगे, अगर हमारी लाइफ स्टाइल इंडियन की बजाय धीरे धीरे वेस्टर्नाइज जो कि हो रही है, अगर इस तरह से आगे ही वेस्टर्नाइज होती रही तो we all will be in a great trouble.
हम्म।
इस तरह की समस्याएं बढ़ेंगी क्योंकि हमारी बॉडी नेचुरल लाइफ स्टाइल चाहती है। कोलेस्ट्रॉल को कम रखिए, daily five to ten kilometre walk करिए, अपनी फूड हैबिट्स को बहुत अच्छा रखिए। अगर ये सारी चीज़ें रहेंगी तो हार्ट की नसों में ब्लॉकेज भी नहीं होगा, ब्रेन में भी समस्या नहीं होगी, और ये सारी चीज़ें जो हैं हमारी यंग जनरेशन्स में ज़्यादा हो रही हैं। तो मैं यंग जनरेशन को बोलना चाहूँगा कि health is more important than your career.
बिल्कुल।
So अपना जंक फूड कम करिए, पिज़्ज़ा की जगह घर की दाल रोटी खाइए, that will be more beneficial for you.
बिल्कुल। चलिए, हार्ट की सुरक्षा से जुड़ी कई सारी जानकारियां आज आपने हमारे साथ साझा की, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर दिलीप।
Thank you, thank you.
चलिए, तो आज हमने डॉक्टर दिलीप से बातचीत की और हमने जाना कि किस तरह से बिना हार्ट की हड्डी काटे दूरबीन से हार्ट सर्जरी की जा सकती है। आपको भी निश्चित रूप से सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए Bansal News के साथ।